Okay Google, time क्या हुआ?
समय रात के ग्यारह बज के इक्यावन मिनट हो रहा है।
तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने वाला हूँ top seven free WordPress online courses जो कि यूडेमी में अवेलेबल है और 2021 के ये लिस्ट हैं जो यूडेमी ने जारी किए हैं। और मैं आपको बता दूँ ये जो सात कोर्सेज होंगे वो सब WordPress के कोर्सेज हैं जो आप इन कोर्सेज में वर्डप्रेस सीख सकते हो। देखो गाइस मैं आप लोगों को दो तीन चीज़ें रिकमेंड करना चाहता हूँ इस वीडियो में, अगर आप लोग अच्छी तरीके से वर्डप्रेस सीखना चाहते हो तो, और वर्डप्रेस अच्छी तरीके से सीखने से क्या फ़ायदा होगा, आप कैसे करके आ, काम में ले सकते हो इन कोर्सेज़ को, फिर वर्डप्रेस में मतलब वर्डप्रेस सीख के बेसिकली आप लोग किस तरीके से पैसे कमा सकते हो, क्या क्या मेथड है, क्या क्या आगे जाके फ्यूचर में स्कोप्स हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से डिस्कस करके दूंगा, ठीक है। तो मैं जस्ट इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर किसी को सच में जानना है, सीरियसली जानना है कि वर्डप्रेस सीखने के बाद कितना कुछ फ़ायदा हो सकता है, तो वो इस वीडियो को ज़रूर देखे पूरा, ठीक है, ताकि मैं आप लोगों को एक एक बात बता पाऊँ। ओके uh, सबसे पहले मैं बताता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे आपको आ, मेरा वेबसाइट का ये पेज दिख रहा होगा और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ वैसे बहुत सारे वीडियोस में अपने कि मैं अपने वेबसाइट का लिंक इसीलिए देता हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं कोई एक सिंगल कोर्सेज नहीं लाता हूँ, मैं आपको कुछ मल्टीपल कोर्सेज लाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो इस कोर्स में सात ऐसे कोर्सेज हैं जो आप लोगों को मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ, ठीक है। तो सात कोर्सेज के लिंक एक एक करके मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देता, उससे अच्छा मैंने अपने इस वेबसाइट में अच्छे से आप लोगों को डिटेलिंग में लिख दिया है। बट don't worry, आप डिटेलिंग में नहीं पढ़ना चाहते हो तो कोई बात नहीं, आप इजीली जस्ट इनको इस वेब पेज में आके आपको सारे जो जितने भी सात कोर्सेज हैं उनके लिंक्स मिल जाएंगे, ओके। और वहाँ से आप लोग एक एक करके ओपन करके उसमें एनरोल कर सकते हो। देखो सबसे पहली बात, यूडेमी ने ये जो वर्डप्रेस के फ्री कोर्सेज हैं, ओनली सेवन फ्री कोर्सेज को इस बार रखा है अपने लिस्ट में। तो मैं तो आप लोगों को डेफिनेटली कहूँगा, क्योंकि देखो वर्डप्रेस अगर आप लोग सीखते हो ना तो वर्डप्रेस में आप लोग काफ़ी कुछ कर सकते हो। आप हो सकता है आगे जाके आ, किसी एजेंसी में जॉब करो वेबसाइट बनाने का। वर्डप्रेस में वेबसाइट बनाने के बहुत ज़्यादा डिमांड है। वर्डप्रेस एक बहुत ही हाईली डिमांडेड वेब वेबसाइट बनाने का एक प्लेटफॉर्म है। तो बहुत सारे लोग एजेंसीज़ को ऑर्डर देते हैं कि आप लोग मेरे बिजनेस के लिए वेबसाइट बनाओ, मेरे लिए वेबसाइट बनाओ, मेरे कंपनी के लिए बनाओ। तो ऐसे करके एजेंसीज़ भी आप लोगों को हायर करेगी, ठीक है। वैसे तो बहुत एजेंसीज हायर करती ही है। अगर आप लोग किसी भी जॉब पोर्टल में जाके देखो, सर्च करो कि वर्डप्रेस डेवलपर लिख के सर्च करो और वहाँ पे देखो, ठीक है, तो आपको कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा प्राइवेट नौकरी आपको देखने को मिल जाएगा, ओके। और हाँ, ये सब बहुत ही एक्सपीरियंस में भी डिपेंड करता है, सैलरीज वगैरह, ठीक है। तो जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगा, आपका एक्सपीरियंस बढ़ते जाएगा, आपको सैलरी रेज होते जाएंगे, ठीक है। मैं आपको ये भी बता दूं कि वर्डप्रेस को सीख के आप लोग खुद भी फ्रीलांसिंग कर सकते हो। जैसे फाइवर डॉट कॉम हुआ, फ्रीलांसर फ्रीलांसर डॉट कॉम हुआ, ऐसे फ्रीलांसिंग के काफ़ी सारे वेबसाइट्स होते हैं जहाँ पे आप लोग लोगों से ऑर्डर ले सकते हो। जिनको भी वेबसाइट बनाना है वर्डप्रेस पे, वो लोग आपको ऑर्डर देंगे और उन लोगों का ऑर्डर आप लोग कंप्लीट करके दोगे, यानी कि उनका वेबसाइट आप बना के दोगे तो उनके तरफ से आपको एक पेमेंट जो है वो रिलीज़ हो जाएगा और आपके बैंक अकाउंट में आपको मिल जाएगा। फ्रीलांसिंग के बारे में अगर आप लोग को पता नहीं डिटेल में तो प्लीज़ मैं आप लोगों को अभी नहीं बता सकता हूँ। आप लोग हो सके तो नीचे कमेंट करो फ्रीलांसिंग क्या है और फ्रीलांसिंग में कैसे क्या करना होता है ये सब, तो मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊँगा फ्रीलांसिंग के ऊपर। राइट now guys, और एक चीज़ आप लोग कर सकते हो, आप अपना ही एक एजेंसी या फिर कह सकते हो अपना ही एक बिजनेस ओपन कर सकते हो वर्डप्रेस डिजाइनिंग का। तो बेसिकली आप लोग कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं, अगर आप खुद भी सीखते हो तो भी आप उस बिजनेस को कर सकते हो। आपको जस्ट कुछ भी नहीं करना है, एक वन वन पर्सन कंपनी एक रजिस्टर्ड करना है अपना कंपनी को, अपना एक कंपनी का नाम होना चाहिए। और वन पर्सन कंपनी रजिस्टर करना कोई बड़ी बात नहीं है, आपको ऐसा नहीं है कि हज़ारों रुपया खर्च करने पड़ेंगे, इधर उधर जाने पड़ेंगे। बहुत ही सिंपल मेथड होता है वन पर्सन कंपनी का, और लेकिन कंपनी रजिस्टर करवाना होगा, ओके, क्योंकि आप अगर ऑर्डर लोगे, पैसे ट्रांजैक्शन करोगे तो कहीं ना कहीं एक कंपनी रजिस्टर कराना ज़रूरी होता है। और जब तक लाखों का टर्नओवर नहीं होता है आपको जीएसटी रजिस्टर करवाने की कोई ज़रूरत नहीं। मान लीजिए आप महीना में बहुत सारे ऑर्डर कंप्लीट कर रहे हो, बहुत सारे पैसा कमा रहे हो, तब तो फिर आप जीएसटी रजिस्टर करवा लेना। और वन पर्सन कंपनी और जीएसटी किस तरीके से करते हैं इन सब के बारे में डिटेल्स आपको यूट्यूब में जाके मिल जाएंगे, ठीक है, या फिर गूगल में जाके किसी भी वेबसाइट पे आर्टिकल पढ़ लेना, आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। और ओके, तो ये तीन स्कोप्स हैं आपके पास। आप खुद का एजेंसी एजेंसी ओपन कर सकते हो वेबसाइट बनाने का, उसके बाद आप किसी दूसरे के एजेंसी में ज्वाइन कर सकते हो जॉब का, और फिर लास्ट ऑप्शन आपके पास आता है फ्रीलांसिंग का, जो कि आप कहीं से भी कर सकते हो as a part time job या फिर एज अ साइड इनकम आप लोग कर सकते हो, ठीक है। दिन का दो तीन घंटा आपको देना है, एक एक वेबसाइट आपको बनाना है, आपको आराम से पाँच छः हज़ार मिलता जाएगा, ठीक है। वैसे एक वेबसाइट बनाने के लिए आपको कहीं ना कहीं चार पाँच घंटे का अच्छा सा वक्त देना पड़ता है, तो हो सकता है आप दो तीन दिन में एक वेबसाइट बनाओ तो आपको कहीं ना कहीं अच्छा एक अमाउंट मिल जाएगा, चार हज़ार पाँच हज़ार आप इजीली चार्ज कर सकते हो, क्योंकि लोग तो पंद्रह बीस हज़ार भी चार्ज करते हैं, ठीक है। वर्डप्रेस वेबसाइट का ही बता रहा हूँ, वैसे कोडिंग वेबसाइट जो होते हैं उनका बहुत ज़्यादा चार्ज है। तो आ, देखो, अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग वर्डप्रेस पहले सीखो, उसके बाद साइट से फिर कोडिंग वगैरह भी सीखना, क्योंकि वो सब एक प्रोफेशनल वेबसाइट्स होते हैं, वो सब भी आपको काफ़ी हाई पेइंग ऑर्डर्स आएंगे फिर, ठीक है। एनीवेज, यहाँ पे आप लोगों को मैंने तो बता दिया वर्डप्रेस सीख के क्या फ़ायदा होगा, आप क्या क्या कर सकते हो। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग इन सात कोर्सेज़ को पा सकते हो। तो देखो, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा अपने इस वेब पेज का। इस वेब पेज में मैंने हर एक चीज़ सजा के लिख दिया है, ठीक है। आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, सिंपली इस वेब पेज को ओपन करना है। कुछ इस तरीके का वेब पेज ओपन हो जाएगा, चाहे कंप्यूटर में ओपन करो या मोबाइल पे, कोई बात नहीं। और यहाँ पे कुछ ये सब बकवास आएंगे, बकवास तो नहीं है यार, ये सब लिखना पड़ता है, आर्टिकल है, मैं क्या कर सकता हूँ।
ओके, तो यहाँ से आपको देखना है basically top seven free WordPress online courses on Udemy 2021। तो यहाँ से फिर एक दो तीन करके नंबर वाइज मैंने कोर्सेज को डाल के रखा है। अब आप पूछोगे यार ये सब भी आपने क्या लिखा है, तो ये सब मैं बता दूँ, ये सब थोड़ा सा डिटेल्स है इन कोर्सेज का, ठीक है। इन कोर्सेज का थोड़ा सा डिटेल्स है जो मैंने लिखा है, क्योंकि मैं ब्लॉग लिख रहा हूँ तो कुछ तो आर्टिकल में मुझे डिटेल्स देना चाहिए, इसीलिए मैंने दिया है, ठीक है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ये सब आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको simply how to build and make a WordPress, मतलब ये जो ब्लू कलर का आप लोग देख रहे हो ना, इसको सिंपली आप लोगों को ओपन करना है। तो जैसे आप लोग ओपन करोगे यूडेमी में ये सब लिंक्स ओपन हो जाएंगे। सबसे पहले बता दूँ आप लोगों को, ये वाला जो कोर्स है ये सबसे वन में रखा गया है यूडेमी की तरफ से, और 2021 का कुछ अपडेट्स भी दिया गया है। दो घंटे अठारह मिनट का कोर्स है, चार पॉइंट चार का रेटिंग है। और ज़्यादा कोर्स कंटेंट में अगर आपको जाके मैं दिखाऊं तो आठ सेक्शन है, छब्बीस लेक्चर्स है, तो ज़्यादा बड़ा है भी नहीं। और आप टोटल तो देख ही सकते हो दो घंटे अट्ठारह मिनट ओनली, जहाँ पे आपको काफ़ी कुछ सिखाया जाएगा वर्डप्रेस के बारे में। तो आप डेफिनेटली ये वाला कर सकते हो। और मैं तो रिकमेंड करूँगा कि ये जो सात कोर्सेज है ना, इन सातों के सातों कोर्सेज को आप लोग एनरोल करके सीख लो, क्योंकि आप देखिए एक घंटा पैंतालीस मिनट, तो एक हफ्ता दोगे ना तो एक हफ्ता में आप लोग सात कोर्सेज कंप्लीट कर सकते हो। ओके, तो एक हफ्ता में आप लोगों को काफ़ी कुछ वर्डप्रेस के बारे में हर कोर्सेज में कुछ ना कुछ सीखने को अच्छा मिल जाएगा। तो ये वाला भी कोर्स आप देख सकते हो कमाल का है, पौने दो घंटा का कोर्स है, फोर्टी थ्री थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं और कहीं ना कहीं रेटिंग बहुत बढ़िया है। ओके, ये चौथा नंबर कोर्स है। थर्ड नंबर कोर्स को मैंने इग्नोर किया है क्योंकि वो तो आप लोग देख लोगे। यहाँ पे आप देख सकते हो learn learn how to make a WordPress website professional, और एक घंटा नौ मिनट ओनली, ठीक है। यानी कि आप लोगों को वर्डप्रेस किस तरीके से बनाया जाता है प्रोफेशनली, ये आपको ओनली एक घंटे में सिखा दिया जाएगा। तो काफ़ी अच्छा है यार, आप लोग ज़रूर ट्राई करो इसको, मुझे तो बहुत पसंद आया। Okay, one page WordPress website for beginners, तो ये भी आप लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि वर्डप्रेस वेबसाइट कुछ कुछ ऐसे भी होते हैं, आ, मतलब कुछ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो वन पेज वर्डप्रेस वेबसाइट बनाने को आपको ऑर्डर देंगे। तो ये वन पेज वर्डप्रेस वेबसाइट क्या होता है अभी मैं डिटेल पे नहीं जाना चाहता, बट अगर आप लोग इस में सीखोगे तो आराम से सीख सकते हो ओनली एक घंटे पच्चीस मिनट में, जो कि आप I think इस कोर्स को एक दिन में ही कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने आपको बोला सात दिन में सात कोर्स करोगे तो काफ़ी है। ओके, तो छः नंबर और सात नंबर भी दिखाई देता हूँ मैं, ठीक है, इन लोगों को क्यों ही छोड़ूँ। और तीन नंबर मैंने नहीं दिखाया, वो आप लोग देख लेना। और ये है make WordPress hosting easy with Plesk on Amazon Lightsail. तो ये बेसिकली एक होस्टिंग सर्विस होगा शायद अमेजॉन की तरफ से। ये एक्चुअली मुझे अभी आ, हाँ होस्टिंग सर्विस होगा। तो ये आप लोग अपने वर्डप्रेस वेबसाइट को किस तरीके से अमेजॉन लाइटसेल में होस्ट कर सकते हो और बहुत ही फास्ट बना सकते हो, ठीक है। और ये सब भी काफ़ी कुछ है, ये सब आप लोग देख लेना पहले क्या क्या आपको सिखाया जाएगा, कोर्स के कंटेंट को देख लेना। अगर आपको काम का लगे उसके बाद तब आप फिर कर सकते हो, ठीक है। एक एक करके आप लोग इन कोर्सेज को एनरोल करना और सीखना। उसके बाद आता है how to create a listing और डायरेक्टरी वेबसाइट विथ वर्डप्रेस। तो देखो यार, वर्डप्रेस वेबसाइट बहुत तरीके के हो सकते हैं। आ, मैंने आपको पहले नहीं बताया, लेकिन मैं आपको बता दूं वर्डप्रेस वेबसाइट मतलब बहुत ही तरीके के हो सकते हैं। आप न्यूज़ वेबसाइट बना सकते हो, प्रोफेशनल ब्लॉग बना सकते हो, ई कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हो, तो काफ़ी तरीके के वेबसाइट्स आप लोग बना सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग लिस्टिंग और डायरेक्टरी वेबसाइट बनाना सीखोगे इस कोर्स में। डेढ़ घंटे का कोर्स है, ठीक है। और आप बोलोगे कि यार मुझे लिस्टिंग और डायरेक्टरी मतलब वेबसाइट बना के क्या फ़ायदा। तो देखो यार, कोई भी लोग किसी भी तरीके के वेबसाइट का ऑर्डर दे सकते हैं। आपको वर्डप्रेस सीखना है, उसके बाद आपको तरह तरीके के वेबसाइट बनाने आना चाहिए, जो आपको अलग अलग कोर्सेज में सीखने को मिलेंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, मैं अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत सारे वर्डप्रेस के कोर्सेज बना चुका हूं ऑलरेडी। यहाँ पे मैंने अपना पाँच बेस्ट वर्डप्रेस कोर्सेज डाल के रखा है। वैसे मैं अपने यूट्यूब चैनल पे आगे आगे जाके खुद मैं देखो मैं खुद वर्डप्रेस एक्सपर्ट हूँ, मतलब वर्डप्रेस में मुझे बहुत वेबसाइट्स बनाने आते हैं, तो मैं एक एक करके डालने वाला हूँ, ठीक है। इस साल दो हज़ार बीस में तो नहीं हो पाया, कैसे बीत गया पता नहीं, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में कहीं ना कहीं मैं डालने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पांच कोर्सेज हैं जो ब्लू लिंक्स में अवेलेबल हैं, आप लोग देख लेना। सबसे पहले वाला कोर्स है ब्लॉग, प्रोफेशनल ब्लॉग किस तरीके से आप बना सकते हो। और ये सब जो है ना, ये सब एक नंबर कोर्सेज हैं। ये यूट्यूब में मैंने फ्री में अपने चैनल में डाल के रखा है, इसका मतलब ये नहीं कि ये सब फालतू कोर्सेज हैं। इससे आप लोग एक्चुअली में सीख सकते हो। जितना ये लोग नहीं सिखाएगा, ये प्रोफेशनल कोर्सेज नहीं सिखाएगा, उतना आप लोग इन सब कोर्स, इन सब मेरे वीडियोज़ के या ट्यूटोरियल से आप लोग सीख सकते हो। और पांचों के पांचों ट्यूटोरियल हिंदी में अवेलेबल है, जो सबसे अच्छी बात है। नीचे वाला आप देखो न्यूज़ वेबसाइट किस तरीके से बनाते हैं, वो मैंने आपको दिखाया है। फोर्थ वाला में मूवी डाउनलोडिंग वेबसाइट किस तरीके से बनाता है, वो मैंने आपको दिखाया है। उसके बाद स्कूल मैनेजमेंट वेबसाइट, उसके बाद e commerce e commerce development या e commerce creating tutorial on WordPress, मतलब ई कॉमर्स वेबसाइट कैसे बनाते हैं वो, और ऊपर वाला तो ब्लॉगिंग जो कि कहीं ना कहीं बहुत बेसिक्स है, ठीक है। और मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा इन दोनों चैनल को आप लोग एक बार क्लिक करके देख लेना, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। और बस इतना ही था इस वीडियो में। इस वीडियो में I think आप लोगों को काफ़ी कुछ पता चला, देखने को मिला, समझने को मिला, ठीक है। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिए, अगर उनको सीखना हुआ तो उनका भी काम का आ जाएगा। और मे बी अगर आपका कोई एक दोस्त आपके ही जैसा वेबसाइट वगैरह बनाने में इंटरेस्टेड है तो उनको भी शेयर करो ये वीडियो, क्योंकि आप लोग दोनों सीखोगे तो आगे जाके मे बी आप लोग अपना एजेंसी बना पाओ या अपना बिजनेस ओपन कर पाओ दोनों साथ में, और लोगों की वेबसाइट डिज़ाइन करके अच्छा खासा पैसा कमा पाओ। तो I think मैं आप मेरा बात समझ गए होंगे। ओके, इस वीडियो में इतना ही, ज़्यादा कुछ है नहीं। फिर कुछ और यूज़फुल वीडियो के साथ मिलेंगे इसी चैनल पे। इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। Thank you. Google, time क्या हुआ?
समय रात के बारह बज के पाँच मिनट हो रहा है।